तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है वो दस्तूर जारी है। आज की कहानी शुरू करूं उससे पहले एक आंकड़ा आप लोगों के सामने रखता हूं। आमतौर पे जो इंटरनेट का एक एवरेज रेट है लगभग दो सौ ढाई सौ रुपये पर जीबी पर डे के हिसाब से है, यानी एक महीने में दो ढाई सौ रुपये लगता है। उस हिसाब से एक या डेढ़ जीबी मिलता है। कुछ लोग और ज़्यादा रिचार्ज करवाते हैं, उनका और लगता है। वोडाफोन आइडिया और अगर जितने और सिम हैं उनकी बात करूं तो वोडाफोन आइडिया तो एक ही हो गया, जैसे जियो हो गया, एयरटेल हो गया, तो जिनको दो तीन जीबी चाहिए तो उनको आठ सौ नौ सौ रुपये के हिसाब से रिचार्ज करवाना पड़ता है तीन महीने का। और इतना रिचार्ज करवाने के बावजूद कई लोग ऐसे हैं जो उस पैसे को और उस इंटरनेट को महज रील्स देखने में, यूट्यूब की कुछ इधर उधर की वीडियोस देखने में, शॉर्ट्स देखने में ख़राब करते हैं। स्क्रीन ऑन टाइम की अगर बात करें तो बारह से चौदह घंटे तक मोबाइल यूज़ करते हैं, डाटा यूज़ करते हैं, लेकिन उससे फ़ायदा या फिर कुछ लाभ नहीं कमा पाते। अब ये बातें आपको इसलिए बता रहा हूँ कि कई लोग ऐसे भी हैं जो महज दो से तीन घंटे ऑनलाइन काम करते हैं और काम करने के बाद न जाने कितने पैसे कमा रहे हैं। हालांकि इस बात पे पहले मैं बहुत यकीन नहीं करता था, चाहे जितने मोटिवेशनल स्पीकरों ने चाहे जितनी बात बोली, लेकिन मेरे घर के जस्ट बगल का एक लड़का जुबेर नाम है, वो पिछले लगभग छः महीनों से जुटा हुआ था। शुरुआत में मैंने भी उसे इग्नोर किया, मैंने सोचा कि पता नहीं क्या कर रहा, लेकिन आज के टाइम में वो ठीक ठाक पैसा कमा रहा ऑनलाइन। अब क्या करता है क्या नहीं करता बहुत एग्जैक्टली तो नॉलेज नहीं है। तो आप लोगों में से अगर कोई ऐसा है जो ऑनलाइन पैसा कमाना चाहे, हालांकि ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, वो कमा रहा है तो मुझे लगा आप लोगों से भी शेयर करना चाहिए। तो मैंने उसकी इंस्टाग्राम का जो लिंक है, उसकी जो आईडी है, डिस्क्रिप्शन से लेके स्क्रीन पे लगा दिया है। तो आप लोग अगर चाहें तो उससे एक बार बात करें, आप लोग अगर इच्छुक हों तो उससे पूछें कि भैया कैसे कमा रहे हो। उसके बाद आप लोग भी चाहें तो वो काम कर सकते हैं। अब ये आपके ऊपर है कि आपको वो काम कितना समझ में आता है कितना नहीं, लेकिन अगर आप लोग चाहें तो एक बार बात ज़रूर कीजिएगा। अब चूंकि वो कमा रहा था तो मुझे लगा आपको बताना चाहिए। अब आते हैं आज की कहानी की बात करते हैं। और आज की कहानी की बात करूं तो आज की कहानी एक ऐसी कहानी है जिस कहानी में एक मैसेज छुपा हुआ है। हालांकि हर कहानी में छुपा होता है, लेकिन आज की कहानी में जो मैसेज छुपा हुआ है वो अपने आप में पूरी दुनिया को एक आईना दिखाएगा। दरअसल अगर कोई कुछ गलत करता है तो पहले तो गलत करता है, तो उस गलत को करने के लिए न जाने कितने झूठ, छल, कपट, न जाने कितने कुकर्म उसको करने पड़ते हैं। अब गलत वो कर रहा है या कर चुका, तो उस चीज़ पे, अपने उस कांड पे पर्दा डालने के लिए भी न जाने कितने और कांड उसको करने पड़ते हैं। यानी जो कहा गया है कि एक झूठ को छुपाने के लिए सौ झूठ बोलना पड़ता है, तो झूठ को अगर हम आगे बढ़ाएं और एक गलत काम सोचें तो एक गलत काम को छुपाने के लिए भी सौ गलत काम करने पड़ते हैं। और आज की जो कहानी है इस बात का एक परफेक्ट एग्जाम्पल है। तो सीधा सीधा इस कहानी का रुख करते हैं। और इस कहानी की शुरुआत होती है बिहार के पटना से। बिहार का जो पटना है उसी पटना से सटा एक थाना है, भगवानगंज थाना। और इसी भगवानगंज थाने में एक गांव है खरौना गांव। और इसी खरौना गांव में एक बेहद गरीब परिवार रहा करता था। परिवार के जो मुखिया थे मिंटू, पढ़े लिखे थे नहीं, उम्र भी ज़्यादा नहीं थी। साथ ही जो पत्नी थी वो भी बेचारी बीमार रहती थी। दो बेटियां थी, एक बेटा था। बेटियां भी अब धीरे धीरे कुछ सालों में शादी लायक हो जाती हैं, तो इस वजह से भी अब परिवार पे थोड़ा सा दबाव बन रहा था। इधर पत्नी बीमार रहती थी, कुछ मानसिक बीमारी थी, तो कहीं ना कहीं उसकी दवाओं में भी ठीक ठाक पैसा लग जाता था। एक बेटा था तेरह चौदह साल का, वो भी अब स्कूल जा रहा था, तो उसकी भी फीस, बेटियों की फीस। अब जो पिता था मिंटू रजक, वो महज कहीं मेहनत मजदूरी करता, फावड़ा चलाता, कुदाल चलाता, कहीं ईंटा ढोता, ऐसे जैसे करके कुछ दो चार पैसे कमाता, उसी से अपने घर का पालन पोषण करता। एक उम्मीद थी कि जो बेटा है जिसका नाम था अंकित, वो बड़ा होगा, बड़ा होके कुछ बन जाएगा, पढ़ लिख के आगे बढ़ जाएगा, तो हो सकता है जो गरीबी है, जो मुफलिसी है, वो दूर हो जाए। इसी सोच के साथ जो पिता है वो दिनों रात मेहनत करता, अपने बेटे को पढ़ाने लिखाने के लिए जी तोड़ कोशिश करता कि अच्छी से अच्छी शिक्षा मिले, अच्छी से अच्छी ट्यूशन लगवाता। सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक चलती रही। परिवार में ज़्यादा पैसे नहीं थे, लेकिन परिवार में काफ़ी प्यार था। जो पत्नी थी जो बीमार थी, उसकी दोनों बेटियां सेवा करती, इधर बेटा भी ख्याल रखता। पिता लौट के आता तो बेटा सबसे पहले पानी लेके जाता। यानी एक गरीब लेकिन बेहद सुखी परिवार था। सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक चलती रही। वक्त धीरे धीरे गुजरता रहा। जो बेटा था स्कूल जाता, स्कूल से लौट के आता, उसके बाद घर पे अपने पिता अपनी माँ का हाथ भी बटाता। ऐसे ही अट्ठारह जुलाई की ये बात है, अट्ठारह उन्नीस जुलाई की, इसी साल उन्नीस जुलाई को जो अंकित था, जो क्लास सेवन्थ में पढ़ता था, स्कूल जाता है। जाने के बाद जो पिता था वो काम पे चला जाता है, जो बेटियां थी वो घर के कामों में बिजी हो जाती हैं। माँ तो मानसिक रूप से परेशान ही थी, तो वो बिस्तर पे ही थी। शाम होती है, शाम होने के बाद अब जो अंकित था उसको कायदे से लौट आना चाहिए था। पाँच बज गए, छुट्टी का टाइम हो गया। इधर जो उसकी दोनों बहनें हैं वो इंतज़ार कर रही हैं कि भाई आएगा तो उसको खाना गर्म करके ये तमाम चीज़ें जो एक होता है। लेकिन इधर धीरे धीरे वक्त गुजर रहा और अंकित जो है वो लौट के नहीं आ रहा। देखते ही देखते छः बज गए और कक्षा सात का लड़का पाँच बजे बगल की स्कूल में छुट्टी हुई हो, छः बज गए और आया ना हो। पिता तो था नहीं, लेकिन दोनों बहनें बेचारी परेशान, फौरन खोजने निकलती हैं। स्कूल गई तो स्कूल जाने के बाद पता चला कि जो बेटा है, यानी जो उसका भाई है अंकित, वो तो आया ही नहीं है। अब ये बात जैसे ही बहनों को पता चली तो दोनों बहनों की तो एक तरह से हवा ख़राब हो गई कि मेरा भाई सुबह से स्कूल के लिए निकला है, स्कूल पहुंचा नहीं, शाम हो गई, लौट के आया नहीं, तो गया कहाँ। फ़ौरन अब दोनों बच्चियां भाग के पिता के पास जाती हैं। पिता को बताती हैं कि जो अंकित है वो आया नहीं अभी तक लौट के, स्कूल गए तो पता किया तो वहाँ अंकित गया ही नहीं था।
अब बेचारा पिता जैसे ही ये बात सुनता है तो एक तरह से उसके चेहरे का रंग उड़ जाता है कि मेरा बेटा सुबह से स्कूल के लिए अच्छा खासा नहा धो के खा पी के तैयार होके निकला, स्कूल के लिए गया तो स्कूल पहुंचा ही नहीं, और अगर स्कूल नहीं पहुंचा, चलो ये मान लेते हैं कि कहीं खेल कूद में बिजी हो गया, तो शाम हो गई, अब तक लौट आना चाहिए था, पूरा दिन मेरा बेटा कहाँ गायब है। जैसे ही ये बात बहनों ने मिंटू को बताई, मिंटू एकदम बदहवास भागा भागा गांव में आया। आने के बाद अब जहाँ जहाँ उसका बेटा खेलने जाता था, जो जो उसके दोस्त थे, जो जो उसके यार थे, अब उन तमाम लोगों के पास ये जाने लगा। सबसे पूछताछ करने लगा कि क्या यहाँ पे अंकित आया था, अगर नहीं आया था तो क्या किसी ने कहीं उसे जाते हुए देखा, क्या किसी के घर वो कभी गया था। अब तमाम तरह के सवाल पिता, जो पिता था बेचारा इधर उधर घूम घूम के पूछ रहा। जो गांव वाले हैं, जो गांव के बच्चे हैं, अपने हिसाब से बता रहे हैं कि नहीं चाचा मैंने नहीं देखा, नहीं ताऊ जी वो नहीं आया था। अब जितने जितने घरों पे पूछताछ कर रहा, जब हर जगह से सेम जवाब मिला कि अंकित नहीं आया, तो पिता बेचारा एकदम परेशान, दुखी होके बैठ के एक जगह रोने लगा। गांव के लोग भी अब आते हैं, पूछते हैं कि क्या हुआ। मिंटू बताता है कि मेरा जो बेटा है अंकित वो गायब है। गांव वाले भी सुनते हैं तो वो भी परेशान होते हैं कि कहाँ चला गया बेचारा। अब गांव के लोग भी खोजने निकलते हैं, आसपास के इलाकों में, आसपास के सुनसान जगहों पे, जंगल में, नदी के पास, नालों के पास, कुओं के पास, तालाब के पास, यानी जहां ये लग सकता था कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई हादसा हो गया हो, बच्चा है कहीं फिसल के गिर ना गया हो, यानी जहां जहां पूरे गांव वालों की सोच जा रही थी, हर उस जगह पे अब गांव वाले खोजना चाह रहे थे। कभी इधर खोजा, कभी उधर खोजा, देखते देखते रात हो गई। और ऐसे ही रात होने के बाद एक गांव वाला ऐसे ही गांव के बाहर खोजने निकलता है। तो निकलने के दौरान देखता है कि एक आम का पेड़ है और उस पेड़ पे एक लड़के की डेड बॉडी लटक रही है। अब जैसे ही ये चीज़ वो आदमी देखता है तो पहले तो चीखता है, आसपास के सारे लोग वहाँ भाग के पहुँचते हैं। पहुँचने के बाद सारे लोग टॉर्च वगैरह जला के देखते हैं तो पेड़ से साड़ी से जो अंकित कुमार था वो लटका हुआ था। फौरन पुलिस को फ़ोन जाता है, पुलिस भी भाग के मौके पे पहुंची, बॉडी को उतारा, बॉडी को कब्जे में लिया। इधर पिता जब देखता है कि उसके बेटे ने सुसाइड कर लिया, फंदे से लटक गया, तो पिता इकलौता बेटा, अब उसके ज़िंदगी का तो कोई सहारा ना बचा। बेचारा अब चीख पुकार करके वहीं दहाड़े मार के रोने लगा। गांव वाले उसको समझा रहे हैं। इधर पुलिस अब बॉडी को कब्जे में लेती है। कब्जे में लेने के बाद बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजती है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है और जैसे ही पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है, ये जो पूरा मामला था एकदम पलट जाता है।
अब तक सभी लोगों को लग रहा था कि अंकित ने किसी बात से परेशान होकर फांसी लगा ली। हो सकता है कि माँ ने कुछ कहा, हो सकता है कि बहन ने डांटा हो, हो सकता है पिता की कोई बात बुरी लग गई हो, या फिर स्कूल का कोई झगड़ा, होमवर्क का टेंशन, टीचर की डांट। लेकिन जैसी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में तो लिखा था कि इस लड़के के साथ, यानी चौदह साल के बच्चे के साथ किसी ने मारपीट की है और साथ ही गला दबा के इसका कत्ल किया गया है। अब ये चीज़ जैसे ही निकल के सामने आई, पूरा मामला पलट चुका था। अब तक जो केस आत्महत्या का लग रहा था, अब वो ये हो गया कि ये तो मर्डर है, तो मर्डर है तो फिर कातिल कौन है। अब पुलिस वालों ने जब जांच पड़ताल शुरू की तो शुरू से एकदम जांच शुरू की। सबसे पहले घर वालों से पूछा कि क्या किसी ने डांटा था, क्या किसी से इसका कोई झगड़ा था। इधर स्कूल में भी पता किया कि क्या किसी लड़के ने इससे कुछ कहा था या फिर कभी बहस हुई थी, क्या कोई कहा सुनी हुई थी। परिवार वालों से यह भी पूछा गया कि क्या कोई आपका कहीं तो झगड़ा नहीं था, किसी से कोई ज़मीनी विवाद, किसी से पैसे का कोई लेन देन, कहीं कोई पुश्तैनी झगड़ा, किसी से कोई धमकी मिली हुई, कोई रंगदारी मांगी गई हो। ये तमाम तरह के जितने भी रीज़न हैं उन तमाम तरीकों को पुलिस वाले छान रहे हैं। परिवार वालों से पूछताछ कर रहे हैं, आसपास के लोगों से पूछताछ कर रहे हैं, लेकिन चाहे जितनी तरह से परिवार वालों से पूछताछ हो रही, चाहे इधर उधर पूछताछ हो रही, कहीं से भी कोई ऐसा क्लू मिला ही नहीं जिससे इस मामले में थोड़ी भी बात आगे बढ़े। यानी एक चौदह साल के लड़के को किसी ने मार के उसी के गांव में एक पेड़ के पास लटका दिया। वजह क्या है मारने की, क्या दुश्मनी थी, किसी को कोई पता नहीं। कातिल कौन है ये किसी के पास कोई जानकारी नहीं। कौन हो सकता है किसी के ऊपर कोई डाउट नहीं, ना कोई सबूत, ना कोई गवाह, ना कोई सुराग। क्राइम सीन कहाँ है, ये मर्डर कहाँ हुआ, ये भी नहीं पता। तो फिर पुलिस वाले अब खोजें कैसे? कम से कम अगर कोई क्लू होता, कोई सुराग मिलता, किसी के ऊपर कोई शक जाता तो वहाँ से बात बन सकती थी, लेकिन यहाँ तो कुछ ऐसा था ही नहीं, तो फिर अब क्या करें। बहरहाल पुलिस वाले अपने तरीके से जांच पड़ताल करते रहे, अपने तरीके से छानबीन करते रहे। इधर जब धीरे धीरे वक्त गुजरा, हफ्ते दो हफ्ते गुजर गए, पुलिस के पास कोई क्लू नहीं। तो फिर जो पिता था वो बेचारा थाने में जाता, वो पूछता कि साहब कुछ बात आगे बढ़ी, मेरे बेटे का कातिल कौन है, कुछ पता चला? अब जब पिता इतनी करुण आवाज़ में वहाँ पे कहता तो पुलिस वालों का भी एक तरह से कलेजा पसीजता, आखिर वो भी इंसान ही थे, उन्हें भी लगता कि यार इसको इंसाफ तो दिलवाना चाहिए, लेकिन केस है कि कुछ आगे बढ़ ही नहीं रहा, तो फिर क्या करें। तो फिर जब ये मामला वहाँ के एसपी साहब तक गया और साथ ही ये पता चला कि दो हफ्ते से ज़्यादा का वक्त गुजर गया और कुछ बात आगे बढ़ी नहीं, तो उन्होंने कहा कि एक काम करो, जो साइबर सेल है उसकी मदद ले लो, साथ ही जो एलआईयू की टीम है उसकी मदद ले लो, और आसपास के इलाकों में जितने अपने मुखबिर हैं उनको एक्टिव कर दो।
कि कोई ऐसा बच्चा चोरी का गिरोह तो नहीं, कोई ऐसा मामला तो नहीं, कोई ऐसा तो नहीं जो ह्यूमन ऑर्गन बेचता हो। यानी जितने भी रीज़न हो सकते हैं, अब एसपी साहब ने कहा कि सारे एंगल पे अब जांच पड़ताल कर लो, लेकिन चाहे जो कातिल है उसको खोज के सामने लाओ। अब जब एसपी साहब का ऐसा आदेश हुआ तो वहाँ के जो एसएचओ थे जावेद साहब, उन्होंने फिर जांच पड़ताल फिर से शुरू की। अलग अलग टीमों की मदद ली गई। जो गांव के लोग थे अब उनसे भी पूछताछ किया गया कि कौन आ सकता है, कौन जा सकता है, क्या परिवार की किसी से कोई ऐसी बात हो जो परिवार वाले बताना ना चाह रहे हो, कोई कलह वगैरह तो नहीं थी। तो जब तमाम तरीके से जांच पड़ताल की गई, इधर पिता से भी जब रिपीटेड और बहनों से भी रिपीटेड टाइप के क्वेश्चन किए गए घुमा घुमा के इधर उधर से, तो बहनों ने तो बिल्कुल सटीक जवाब दिया। वो अपने बयान पे टिकी रही कि हाँ सुबह से निकला, उसके बाद हम लोग शाम को खोजने स्कूल गए तो पता चला नहीं आया। लेकिन जब पिता से पूछा गया और लगातार उससे इधर उधर के सवाल पूछे गए कि क्या किसी से दुश्मनी, आखिर क्या वजह हो सकती है, आपके बेटे का कत्ल हुआ है, कुछ तो वजह आपको लग रही होगी। तो जब पिता से लगातार पूछा गया तो कुछ दिन तक तो पिता ने वही सेम जवाब दिया, लेकिन काफ़ी टाइम बाद वो पिता जो था यानी मिंटू रजक, वो इधर उधर लड़खड़ाने लगा। अब जब लड़खड़ाने लगा तो जो पुलिस वाले थे उनको भी लगा कि पिता क्यों लड़खड़ा रहा, आमतौर पे लड़खड़ाता वही है जो गलत हो, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि पिता ही गलत हो। लेकिन पिता अपने बेटे के साथ ऐसा क्यों करेगा, कोई वजह भी नहीं थी, कोई रीज़न भी नहीं था। पुलिस वाले खुद कंफ्यूज हो रहे हैं कि लड़खड़ा रहा है इसका मतलब ये गलत तो है, लेकिन इससे कैसे कहें कि तुमने अपने बेटे को मारा है। लिहाजा पुलिस वाले अपने मानसिक रूप से उसको एक तरह से टॉर्चर करना शुरू करते हैं, यानी दबाव बनाते हैं, पूछते हैं, घुमाते हैं बातों को। तो काफ़ी टाइम तक जब घुमा देते हैं तो अंत में जो मिंटू रजन थे वो टूटते हैं और टूटने के बाद एक बैग रोने लगता है और रोने के बाद फिर पूरी कहानी बताता है, साथ ही कहता है कि हाँ साहब मैंने ही अपने बेटे को मारा। साथ ही फिर पूरी कहानी सुनाता है और जो कहानी सुनाता है उसे सुनने के बाद पुलिस वालों का भी एक तरह से कलेजा कांप उठता है कि आज के टाइम में ऐसा बाप। दरअसल जो पिता था मिंटू रजन, जिससे उसकी शादी हुई थी, वो मानसिक रूप से पागल थी। यानी अच्छा क्या है, बुरा क्या है, क्या सही है, क्या गलत है, पति से कैसा व्यवहार करना चाहिए, उसे कुछ भी ज्ञान नहीं था। वो बस घर पे आई थी, कुछ दिन खाना वगैरह बनाती है, उसके बाद बीमार, उसके बाद एक बिस्तर पे पड़ी रहती है। लेकिन धीरे धीरे शादीशुदा ज़िंदगी आगे बढ़ी, दो बेटियां हुई, एक बेटा हुआ। बेटियां भी धीरे धीरे बड़ी हुई, बेटा भी बड़ा हुआ। इस दौरान जो मिंटू रजन थे वो शराब वगैरह पीने लगे। तो पीने के दौरान शराब तो अक्सर आदमी के दिमाग का संतुलन गड़बड़ कर देती है। तो ऐसे ही जब मिंटू रजक एक बार शराब पी के आता है और इसके दिमाग में जो कामोत्तेजना होती है, यानी सेक्स करने की इच्छा, सेक्सुअल डिज़ायर, जब उठती है तो एक तरफ तो अपनी बीबी को देखता है, उसके पास जाता है, उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करता है, लेकिन उसी दौरान उसकी नज़र अपनी बड़ी बेटी पे भी पड़ जाती है।
बड़ी बेटी को देखता है। देखने के बाद जो मन में एक पवित्रता होती है, कहीं ना कहीं वो तुरंत समाप्त हो जाती है। अपनी ही बड़ी बेटी को गंदी नज़र से देखता है। उसके बाद उसको बुलाता है, एक कमरे में लेके जाता है, उसके साथ रेप करता है, साथ ही डराता धमकाता है कि अगर तुम कहीं मुंह खोलोगी तो तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा, तुम्हें मार दूंगा और तमाम चीज़ें। बेटी बेचारी डर जाती है। एकमात्र सहारा था कमाने वाला बाप, वही ऐसा कर रहा तो जाए कहाँ, चुपचाप बर्दाश्त करती है। अब एक बार रेप हुआ, उसके बाद बेटी ने कुछ कहा नहीं, तो जो बाप था अब उसका भी एक तरह से हौसला बढ़ा। अब वो जब जब ड्रिंक करके आता है, जब जब उसका मन करता अपनी बड़ी बेटी के साथ वो गलत काम करता, रेप करता। कुछ टाइम तक तो बेटी भी बेचारी विरोध करती है, लेकिन कुछ टाइम बाद जब उसे लग जाता है कि ये मेरा भविष्य है, यानी शायद यही मेरी किस्मत में लिखा है, तो वो भी एकदम जिंदा लाश की तरह अपने पिता के साथ कॉपरेट करने लगी। धीरे धीरे वक्त गुजरा, यह सिलसिला दो सालों तक चलता रहा। दो सालों तक लगातार बाप अपनी बेटी के साथ रेप करता रहा। लेकिन इसी दौरान इसी जुलाई महीने में, यानी इसी साल के, एक बार जो पिता था यानी मिंटू, जब अपनी बड़ी बेटी के साथ ये सब कर रहा था, दोनों एक दूसरे के साथ आपत्तिजनक हालत में थे और संजोग से उसी टाइम अंकित की स्कूल में छुट्टी हो जाती है। अंकित घर पे आता है। आने के बाद जब घर के अंदर दाखिल होता है और संजोग से कमरे के अंदर जाता है तो देखता है कि उसका पिता उसकी बहन के साथ आपत्तिजनक हालत में है। अब जैसे ही ये चीज़ अंकित देखता है तो चौदह साल का था, थोड़ा बहुत तो ज्ञान था ही, फौरन वहाँ से बाहर भाग जाता है। भागने के बाद चुपचाप से जाके बैठ जाता है। अब उसको तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि ये मैंने क्या देख लिया, मेरा पिता मेरी बहन के साथ। अब चुपचाप वो अपने आप को समझाता है, संभालने की कोशिश करता है। इधर जो मिंटू है फौरन कपड़े पहन के बाहर आता है, अपने बेटे से बात करने की, उसको रोकने टोकने की कोशिश करता, लेकिन बेटा अब उसको झिटक देता है। बहन भी समझाने की कोशिश करती है, उसे भी झिटक देता है। तो कहीं ना कहीं अब पिता को लग गया कि ऐसा तो नहीं है कि जो अंकित है जाके किसी को बता दे कि मैंने अपने पिता को ये करते देखा, अगर ऐसा हुआ तो बड़ी बदनामी हो जाएगी, तो फिर अब कुछ तो करना पड़ेगा। जो मिंटू था लगातार अपने बेटे अंकित को रोकता रहता, समझाता रहता कि ऐसा कुछ मत करना, किसी को मत बताना, लेकिन अंकित ना तो हाँ बोलता है ना तो ना बोलता है, एकदम गुमसुम सा। कई दिनों तक ये सिलसिला चला, लगातार जो पिता था वो पुचकारने की, मनाने की कोशिश करता रहा, लेकिन अंत में जब उसे लगा कि अब शायद ही मुंह खोल दे, तो लोक लाज के डर से, समाज के डर से फिर पिता ने यह फैसला किया कि अपने बेटे को ही मार देते हैं, क्योंकि ये ऐसे रहेगा तो आज नहीं तो कल कहीं अगर मुंह खोल दिया तो बड़ी बदनामी होगी। इसलिए फिर ये पूरा प्लान करता है। प्लान करने के बाद फिर ये सारी चीज़ सोचता है कि कैसे मारना है और कैसे आत्महत्या का रूप देखना है। इसलिए ये सुबह सुबह अपने बेटे को मारता है। मारने के बाद उसकी लाश को लेके निकलता है। सुबह का वक्त था, कोई देखता नहीं। देखने के बाद फिर बेटियों से बता देता है कि मॉर्निंग स्कूल था, वो निकल गया। उसके बाद फिर वो लाश को लेके जाता है, अपनी ही पत्नी की साड़ी के साथ उसको लटका देता है।
उसके बाद फिर चला जाता है काम पे। बेटियों का उसने ब्रेन वॉश कर दिया कि भाई तुम्हारा चला गया स्कूल। अब क्या इसी पे किसी को डाउट होगा कि सुबह गया या फिर एक घंटे बाद गया। उसके बाद शाम हो जाती है, इसके बाद ये काम पे चला जाता है। इंतज़ार करता है कि पहले घर वाले खोजने निकलें। सारी चीज़ इसके प्लान के हिसाब से घर वाले खोजते हैं। उसके बाद इस तक जानकारी आती है, उसके बाद ये खुद नाटक करता है, खुद खोजता है और अंत में ऐसे एक्टिंग करता है जैसे इसके बेटे को किसी ने मारा है और इसे बड़ा दुख है। और लगातार पंद्रह दिनों तक ये पुलिस वालों की आंख में धूल झोंकता रहा। अब जब इसने सारा एक बाले जुर्म किया तो पुलिस वाले खुद कंफ्यूज थे कि इसके ऊपर कौन सी धारा लगाएं। एक तो इसने मर्डर किया, दूसरा इसने एक लड़की के साथ रेप किया, उसका यौन शोषण किया। तो कायदे से अब इसके ऊपर एक मर्डर और एक रेप का चार्ज लगेगा। अगर ये मामला कोर्ट में इसी तरह प्रूफ हुआ तो बड़े दावे के साथ कहता हूँ कि मिनिमम इसको उम्र कैद की सज़ा होगी। साथ ही अब देखते हैं क्या होता है, अगर कुछ होगा, कुछ फैसला आएगा तो आपको ज़रूर बताऊंगा। लेकिन अजीब सी दुनिया है कि एक बाप पहले तो अपनी बेटी का रेप करता है, रेप करते हुए जब बेटा देख लेता है तो उसका कत्ल करता है। कत्ल को छुपाने के लिए फिर अपने बेटे की लाश को ले जाके लटकाता है, उसको आत्महत्या का रूप देता है, दिन भर रोने की एक्टिंग करता है, सारे सबूत मिटाता है। और आज जब सारा केस निकल के सामने आया तो जो मामला वो डर रहा था कि गांव में न बदनामी हो, सारा पूरा हिंदुस्तान अब जान गया और सारे लोग अब थू थू कर रहे होंगे। तो कहीं ना कहीं गलत करना जितना कठिन होता है, फिर उसको छुपाना और उसके सबूत मिटाना उससे भी ज़्यादा कठिन होता है। तो आप लोग गलत कभी मत कीजिएगा। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, अपने देश का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे।